आखिरकार अल्मोड़ा विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस के बाद अब बीजेपी की भी बगावत शांत हो गई है। बीजेपी प्रत्याशी कैलाश शर्मा के खिलाफ बागी तेवर दिखा रहे पूर्व विधायक रघुनाथ सिंह चौहान को बीजेपी मनाने में सफल हो गई है। निश्चित रूप से अल्मोड़ा विधानसभा सीट से बीजेपी के लिए ये एक अच्छी खबर है। काफी मान मनोबल के बाद डिप्टी स्पीकर रघुनाथ सिंह चौहान की नाराजगी दूर हो गई। बता दें कि पिछले दिनों टिकट काटने से नाराज अल्मोड़ा विधायक रघुनाथ सिंह चौहान ने बगावत कर दी थी, लेकिन अब अपने समर्थकों के साथ कैलाश शर्मा के पक्ष में प्रचार करने का ऐलान कर दिया। बता दें कि रूठे हुए नेता को मनाने के लिए बीजेपी प्रदेश सह प्रभारी locketchatterjee कई दिनों से ही लगातार डैमेज कंट्रोल करने में जुटी थी। उन्होंने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि पार्टी के अंदर जो नाराजगी थी उसको अब तक बात करके ठीक कर लिया गया है, अब कोई बगावत नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने इस सीट पर जीत का दावा भी कर दिया। उन्होंने कहा कि बीजेपी एक परिवार की तरह है।
भारतीय जनता पार्टी एक परिवार है और हम लोग परिवार का सदस्य है। मैं बंगाल से आई हूँ और मैंने जो देखा टिकट घोषणा होने के बाद, जो बहुत सारा कार्यकर्ता का मन में जो चल रहा था, उसके उसके साथ हम लोग का बातचीत हुआ, कल से बातचीत चल रहा था। अभी सब लोग एक साथ, हम ललित जी है हमारे पास, चौहान जी भी है, कैलाश जी अभी क्षेत्र में है, अभी आने वाला है, अभी उनको टाइम था लेकिन मुझे थोड़ा सा जल्दी जाना पड़ेगा, वो आ रहे हैं और ललित जी और चौहान जी एक साथ उनके साथ मिलके ही जाएंगे। तो हम लोग ये ये बोलने के लिए आपके आ, सामने आई हूँ कि हम सब लोग एक साथ हैं और ये अल्मोड़ा विधानसभा हम लोग जीतेंगे। भारतीय जनता पार्टी मोदी जी का नेतृत्व में, पुष्कर धामी जी का नेतृत्व में हम लोग, ये ललित जी, ये बड़ा बड़ा कार्यकर्ता चौहान जी, रघुनाथ चौहान जी भी है, रवि रौतेला जी भी है, सब लोग एक साथ होके सबसे पहले हमारा भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सबसे ज़्यादा हम लोग के लिए महत्वपूर्ण है। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता मन में जो था, मन में जो भी था, मैंने उनके साथ उनके साथ बातचीत किया, हृदय का बात सुना, लेकिन हम लोग जानते हैं कि पार्टी जो निर्णय लेते हैं।
वहीं नाराज चल रहे विधानसभा उपाध्यक्ष रघुनाथ सिंह चौहान ने कहा कि वो भाजपा के थे, हैं और रहेंगे। जिस तरीके से पार्टी के बड़े नेताओं को मनाने के लिए आना पड़ रहा है, इससे उम्मीद है कि नेता मान गए होंगे और दिल में कोई मलाल नहीं होगा, क्योंकि चुनाव होने में अब ज्यादा दिन नहीं बचे हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए अल्मोड़ा से निर्मल की रिपोर्ट।